देखिए, बात करेंगे Tangent and Normal की। Tangent and Normal में सबसे पहले तो आप जानते हैं कि <clears throat> कई प्रकार के कोऑर्डिनेट सिस्टम होते हैं। अगर आप ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है और किसी पॉइंट की लोकेशन आप बताना चाहते हैं कि भाई इस पॉइंट की लोकेशन क्या है, तो आप कैसे इस पॉइंट पे पहुंचेंगे? ओरिजिन से इधर जाएंगे एक्स डिस्टेंस, इधर जाएंगे वाई डिस्टेंस, और आप कहेंगे इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स कामा वाई। इस कोऑर्डिनेट सिस्टम को क्या कहते हैं? ये आपने इंटर में पढ़ा है, हाँ बताइए। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, इसको कहते हैं कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है। अच्छा, इस पॉइंट की लोकेशन हम बताना चाहते हैं। हमने कहा ऐसा करो कि यहाँ से थीटा एंगल पे जाओ, थीटा एंगल पे, और आर डिस्टेंस पे आप जाओगे, ये पॉइंट आपको मिल जाएगा। तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट हो गया आर कॉमा थीटा। ये भी एक कोऑर्डिनेट सिस्टम है, इसको क्या कहते हैं? Polar coordinate system. ये दोनों कोऑर्डिनेट सिस्टम आपको इंटरमीडिएट में कॉम्प्लेक्स नंबर में पढ़ाए गए हैं, ठीक। तो हम बात करने जा रहे हैं Tangent and Normal की। Tangent and Normal, तो पहले हम बात करेंगे Cartesian form में। Cartesian form में बात करेंगे। देखिए ये पहले नोट कर लीजिए, इनका रिलेशन भी बता देते हैं, इनका रिलेशन भी नहीं बताएंगे, हम कार्टेशियन की बात कर रहे हैं इसलिए हम पोलर की बात नहीं करेंगे, इसको मत नोट करिए, ये केवल समझाने के लिए था। तो दो प्रकार के कोऑर्डिनेट सिस्टम हमारे बोलचाल में है, एक कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, एक पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम। सिस्टम तो सिलेंड्रिकल बहुत सारे आगे चल के आएंगे, ठीक है। देखो ध्यान से, हमने कहा कि सपोज करिएगा एक, एक, एक कर्व है और इस कर्व का इक्वेशन है y is equal to f x, एक कर्व का इक्वेशन है, ठीक है। और हमको इस पॉइंट पर Tangent निकालनी है। तो Tangent की डेफिनेशन क्या होती है? किसी पॉइंट को टच करती हुई एक लाइन जो जाए उसको Tangent कहते हैं। तो ये किस पॉइंट पे टच कर रही है? X one comma y one पे टच कर रही है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम इसकी slope निकालना चाहते हैं, ठीक है।
ये Tangent हो गया एक्स कॉमा
हाँ, ये ये, ये x one y one tangent नहीं है, ये लाइन Tangent हुई जाकर के।
हाँ ये लाइन Tangent हो गया।
ये लाइन एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बनाती है उसको अब आप चूंकि बड़ी हो गई हैं इसलिए इसको हम साई लिखेंगे। अभी तो थीटा लिखते थे, अब नए नए नंबर आएंगे ना। ये साई इसका स्टैंडर्ड नाम है। जैसे होता ना कि पिताजी की बहन को बुआ ही कहेंगे, हैं क्या लग रहा है?
त्रिशूल है, त्रिशूल जैसा।
हाँ त्रिशूल समझ लीजिए, वही आजकल त्रिशूल ही लग रहा होगा। तो सबसे पहले तो मुझे निकालना है slope ऑफ Tangent. क्या निकालना है? Slope of Tangent. तो slope ऑफ Tangent कैसे निकाला जाए?
देखिए स्लोप ऑफ Tangent निकालना सिखा नहीं रहे हम। एम बराबर आपको करना क्या है, d y by d x कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, स्लोप मिल जाएगा। और आप जानते हैं अगर कोई लाइन, जो कि उस लाइन के बारे में जो बात कर रहे हैं वो Tangent है, एक्स एक्सिस का जो एंगल बनाती है तो उसका स्लोप क्या होता है, टेन थीटा। यहाँ पर क्या ये है, साई, तो इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन साई। किस पॉइंट पे आप निकालेंगे, जिस पॉइंट पे आपको Tangent निकालनी हो, तो ये स्लोप ऑफ Tangent निकल आई।
यूज करना पड़ेगा।
क्या वो यूज करना पड़ेगा, हाँ साई यूज करेंगे, ये बार बार आएगा ना, आपके क्वेश्चन में लिख करके आएगा टेन साई, आपके क्वेश्चन में लिखा हुआ साई, तो आपको पहचानना पड़ेगा कि साई यहाँ पर क्या इंडिकेट किया गया है। देखो जब आप पोलर पढ़ोगे ना तो जो आप पोजीशन वेक्टर इसका लिखोगे, थीटा इसका एंगल होगा, साई जो Tangent एंगल बनाएगी वो होगा, तो अभी से उसका नाम लेना शुरू कर दो ना, ठीक है। दूसरा, अगर आपको इक्वेशन ऑफ Tangent चाहिए तो Tangent एक्चुअली है क्या, line passing through one point. Tangent एक लाइन ही तो है ना जो एक पॉइंट से होकर पास हो रही है, और एक पॉइंट से होकर जाने वाली लाइन का इक्वेशन क्या आपने पढ़ा है, एक पॉइंट से पास होने वाली लाइन का इक्वेशन क्या पढ़ा है आपने, y minus y one is equal to m x minus x one. M आप निकाल चुके हैं, ठीक है, तो आ जाएगा y minus y one, m बोले तो d y by d x, किस पॉइंट पर, at point x one comma y one x minus x one. तो ये आपका इक्वेशन ऑफ Tangent हो गई। दो ही चीजें पूछी जाएँगी, या तो आपसे ही कहेंगे इक्वेशन ऑफ Tangent निकालो, और इक्वेशन पूछेंगे तो स्लोप अपने आप निकाल लोगे, निकालना ही पड़ेगा, ठीक है। कुछ विशेष स्थितियाँ समझ लीजिएगा। अगर आपसे कहा जाए, इस नोट कर लीजिए, इसको रब करेंगे, नोट कर लिया। अब अगर कभी-कभी क्या होता है कि आपसे पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पूछ लिया, निकालो, तो अगर पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पूछेंगे तो कुछ कंडीशन देंगे ना। तो अगर आपसे उन्होंने कह दिया कि मान लीजिए tangent is parallel to x axis, ऐसा बोला उन्होंने, मतलब ये कंडीशंस अगर कहीं दी हुई है, ये तो दो चीजें हम निकाल लिए। अगर मान लिया आपसे कहा जाए, ए, पहली, पहला पॉइंट कहा जाए कि tangent is parallel to x axis, parallel to x axis, x axis के पैरेलल है। अब सिंपल सी बात है, कोई भी कर्व है मान लिया, अब Tangent एक्स के पैरेलल है, तो अगर Tangent एक्स के पैरेलल है तो बताइए Tangent एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रही है? कोई एंगल नहीं बना रही, मैथमेटिक्स में कोई नहीं वर्ड होता है, जीरो बना रही है। साई क्या हो जाएगा, जीरो। इसका स्लोप क्या होगा, टेन जीरो, यानी क्या हो जाएगा, जीरो। अगर आपसे कहा जाए कि भाई it is parallel to y axis, parallel to y axis, ये वाई एक्सिस के पैरेलल है, तो वाई के पैरेलल में क्या होगा, मान लीजिए ये कर्व है ऐसा, ये कर्व ऐसा मान लिया बना हुआ है और ये Tangent है। अब बताइए <clears throat> साई कितना होगा यहाँ पर, 90, साई कितना हो जाएगा 90, तो एम क्या होगा इसका टेन नाइन्टी, टेन नाइन्टी की वैल्यू होती है इन्फिनिटी। अब इन्फिनिटी वैल्यू हम नहीं रखेंगे, हम कैलकुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या लिखेंगे, वन अपान जीरो, ये वाई है, वाई जीरो नहीं है, वन अपान जीरो है। तो ये कंडीशंस दी हुई होंगी। तो ये आपका Tangent का खानदानी डिस्क्रिप्शन हो गया, ठीक है, नोट करिए जरा इसको। अब ये आपको देखना पड़ेगा d y by d x कहीं पार्शियल डिफ्रेंसिएशन से तो नहीं निकलने वाला है, मतलब डी वाई डी एक्स कैसे निकाला है, निकालेंगे ये आपको जानकारी में होना चाहिए कि कैसे निकालेंगे d y by d x, बचपन से आप पढ़ते हुए आ रहे हैं, ठीक है। अब जरा हम कुछ क्वेश्चंस पे डिस्कस कर लेते हैं, अब Normal भी डिस्कस कर लेते हैं। अब आते हैं Normal, <clears throat> नोट कर लिया इसको। Normal क्या होता है, बोले बिल्कुल Normal जो हो, टफ ना हो क्वेश्चन, आहा very normally I solve the question that is called normal. नहीं, Tangent जिस पॉइंट पर किसी कर्व को टच करती है उसको कहते हैं पॉइंट ऑफ कांटेक्ट। देखो ध्यान से, ये है कर्व, ठीक है, इस कर्व का इक्वेशन है y is the function of x, और ये है पॉइंट ऑफ कांटेक्ट, यहां से एक Tangent खींची गई, ये x axis है, ये y axis है, और ये जो Tangent एंगल में आ रही है वो m साई है, और Tangent का slope हमने निकाला है tan साई। निकालने का तरीका क्या था, d y by d x किस पॉइंट पर, at the point x one comma y one. ये आपकी जो लाइन है उसको हम क्या कहते हैं, Tangent कहते हैं, <clears throat> ठीक है। <clears throat> जिस पॉइंट पे आपको एम निकालना है पॉइंट हो गया। अब पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे एक ऐसी लाइन जो Tangent के परपेंडिकुलर हो उसको Normal कहते हैं, Normal कहते हैं, ठीक है। अब आपसे उन्होंने Normal का slope निकालो, तो आप किस चीज का slope निकालना जानते हैं, Tangent का slope। तो अगर मैं आपसे कहूं slope ऑफ Normal निकालिए, slope ऑफ Normal, इसको आप क्या मान लीजिए, एम वन। आप जानते हैं आपने इसका slope क्या माना है, एम वन, Tangent का क्या माना है, आप माना मतलब निकाला है। ये दोनों लाइनें परपेंडिकुलर हैं। अगर दो लाइंस परपेंडिकुलर होती हैं तो क्या उनके उनमें कोई कंडीशन होती है, कोई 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 कंडीशन आपने पढ़ी है?
आपने पढ़ा है कि m one into M का प्रोडक्ट माइनस वन होता है, याद है? If two lines are perpendicular, तो वही तो मैं बोल रहा हूँ परपेंडिकुलर है। तो एम वन की वैल्यू कैसे निकालेंगे? Minus one upon M, M निकाल चुके हैं आप, यानी minus one upon d y by d x किस पॉइंट पर, x one comma y one पे। अब अगर आपसे कहते हैं इक्वेशन ऑफ normal निकालिए, इक्वेशन ऑफ normal, तो normal भी तो एक लाइन है ना, किस पॉइंट से पास हो रही है, एक्स वन वाई वन से। slope क्या है उसकी, एम वन, तो हो जाएगा y minus y one is equal to m one x minus x one. M one निकाल चुके हैं अब यहाँ से, ये भयंकर वैल्यू का है यहाँ रखेंगे, हम एम वन अलग से निकाल लेंगे, उठा कर रख देंगे। नोट करिए इसको, देखिए ये कह रहे हैं find the equation of tangent to this curve at this point. आपको यहाँ पर इक्वेशन ऑफ Tangent निकालनी है। आपको याद होगा, नहीं ये नहीं याद होगा, ये आपने टेंथ इंटर में पढ़ा हुआ है। इस पॉइंट को आपने कहीं देखा है? नहीं, यहाँ उसकी अब आवश्यकता नहीं है, मैं ऐसे बता रहा हूँ, नहीं देखा आपने। ये पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट है। आपको एलिप्स, हाइपरबोला, पैराबोला और सर्किल के पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट पढ़ाए गए हैं। कभी-कभी क्या होता है, एग्जामिनर बदतमीजी करता है, कहेंगे find the equation of tangent to this parabola at its parametric coordinate.
हाँ समझ गया समझ गया समझ हाँ याद है
Tenth में था तो हमने ये पॉइंट नहीं दिया आपको, हमने कहा find the tangent at parametric coordinate, तो ये कोऑर्डिनेट आपको याद भी होना चाहिए। तो हमने इस कोऑर्डिनेट का नाम क्या लिया, x one comma y one, और इस कर्व का इक्वेशन रखा हमने वन। अब आपको क्या निकालना है, इक्वेशन ऑफ Tangent. सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसका slope निकालना पड़ेगा Tangent का। अब वैसे तो अगर कोई भी लाइन एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल बनाती है तो slope निकालने का फॉर्मूला टेन थीटा होता है, वो दिया नहीं गया यहाँ पर। अगर कोई लाइन दो पॉइंट से होकर पास होती है तो slope का फॉर्मूला होता है y two minus y one upon x two minus x one. दो पॉइंट भी नहीं दिए गए हैं, एक ही पॉइंट दिया गया है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। ठीक है, तो देखिए सोल्यूशन इसका क्या होगा, differentiating equation one with respect to x, क्या होगा इसका, टू वाई, अब ये ना बना कैसे आया है, d y by d x is equal to four a, तो यहाँ से d y by d x की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू ए अपान वाई। और आपको डी वाई डी एक्स किस पॉइंट पे निकालना है, at point A T square comma two A T, इस पे निकालना है ना। तो एक्स को रखेंगे ए टी स्क्वायर, एक्स है ही नहीं यहाँ पर, और वाई को रखेंगे टू ए टी, तो क्या आएगा two a upon two A T, तो यानी वन अपान टी। ये क्या निकला, यही तो एम निकला है ना, यानी यही तो आपका slope ऑफ Tangent निकला है, यही निकालना था आपको। नहीं भाई, इक्वेशन निकालना था आपको।
क्वेश्चन निकाला।
हाँ, यानी अब आप कहेंगे टेन साई होता है, टेन साई की जरूरत नहीं है इसलिए हम नहीं लिख रहे हैं। अब इक्वेशन ऑफ Tangent क्या होती है? Equation of tangent y minus y one is equal to m x minus, already हमने इसको नाम m दे रखा है तो हम ये चीज़ नहीं लिखेंगे इसमें। तो y माइनस वाई वन बोले तो टू ए टी, एम क्या आया है one by t, x minus x one बोले तो ए टी स्क्वायर। अब टी को इधर ले आओ तो क्या आएगा y t minus two a t square is equal to x minus a t square. कुछ कैलकुलेशन हो सकता है, ज़्यादातर एक्स और वाई को एक साथ लिखा जाता है, तो ऐसा करो टू ए टी स्क्वायर उधर ले जाओ, एक्स को इधर ले आओ, तो y t minus x is equal to ये प्लस में जाएगा तो आएगा ए टी स्क्वायर। तो ये इक्वेशन आपका आ गया। अब ये भी हो सकता है ए टी स्क्वायर इधर ले आओ, माइनस कॉमन ले लो, किसी फॉर्म में ले आओ, पर this is the equation of tangent. तरीका समझ में आया? पक्का ना? नोट करिए। अब देखिए सिंपल सी बात है कि आपसे ये इक्वेशन ऑफ Tangent ऐसे तो पूछेंगे नहीं कि इतना साद-, सादा सा क्वेश्चन पूछ लें इंटरमीडिएट वाला। तो एक क्वेश्चन बढ़िया लिखिए, प्रूव दैट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, prove that the sum of intercepts. देखिए क्वेश्चन को सॉल्व करना तो बात की बात है, पहले तो समझना क्या कह रहा है कि prove that the sum of the intercepts on the coordinate axis of any tangent to this curve is constant. इसका इंग्लिश में मतलब समझ में आया? पहली बात तो मतलब मत समझिए, पहली बात तो आपको इस कर्व की Tangent निकालनी है, पहला तो ये काम है। तो Tangent निकालने के लिए पहले तो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट चाहिए, किस पॉइंट पे हम निकाल लें। तो हमने मान लिया इसका सोल्यूशन, देखिए ध्यान से, बहुत ध्यान से समझिएगा। हम अभी हम क्वेश्चन पूरा पढ़ नहीं रहे हैं, अभी हम Tangent निकाल रहे हैं। हमने मान लिया let x one comma y one be the point of contact, ये हमने पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट माना, ठीक है, कॉन्टेक्ट ये पॉइंट मान लिया। ये कर्व का इक्वेशन है, कर्व का इक्वेशन क्या है, root x plus root y is equal to root a. सबसे पहले तो इक्वेशन निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो डिफ्रेंशिएट कर दो, यहाँ लिख रहे हैं इधर differentiating equation one, differentiating equation one with respect to x, क्या होगा, one by two root x, ये ना बताना कैसे आया है, plus one by two root two root y into d y by d x is equal to zero. तो यहाँ से जब आप लिखेंगे one by two root y D y by d x is equal to minus one by two root x. तो यहाँ से d y by d x की वैल्यू आएगी minus root y upon root x. आपको किस पॉइंट पे निकालना है? D y by d x at the point x one comma y one, तो आएगा minus root y one upon root x one. ये क्या निकला है? एम। एम बोले तो स्लोप ऑफ Tangent. अब इक्वेशन निकाल लेते हैं, equation of tangent. Equation of tangent बोले तो a line passing through one point whose slope is m, यही तो है ना। तो y minus y one is equal to m, m बोले तो minus root y one upon root x one x minus x one. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत अजीब टाइप की लिखी हुई है, तो ये इधर आ जाएंगी, तो आएगा y root x one minus y one root x one is equal to minus x root y one minus minus plus x one root y one. Plus यहाँ तो पहुँचे फिर बात कीजिए, इसका भी मल्टीप्लाई मत करो, अभी बाहर लिखा रहने दो, बाद में जरूरत पड़ेगी तब देखा जाएगा। यानी ये इक्वेशन ऑफ Tangent निकल आई, क्वेश्चन नंबर इसको टू डाल दो। अब हमने इक्वेशन ऑफ Tangent बता दी। अब समझिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है कि intercept on the coordinate axis of any tangent. ये Tangent है, ये मान लिया, मान लेते हैं ये कर्व है, हम ऐसे बना देते हैं, और इस कर्व की गंदी कर्व, गंदा कर्व बन रहा है, अरे ठीक है कर्व कौन उनको देखो, ये एक कर्व है, है ना। इस कर्व के इस पॉइंट पे आपने Tangent खींची। अब देखिए ये Tangent एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, ये Tangent का इक्वेशन हमने ए बी मान लिया, इस पॉइंट पे आपने खींचा सी पॉइंट पर, ठीक है। तो कह रहे हैं कि जो कोऑर्डिनेट एक्सिस पर ये इंटरसेप्ट कट कर रहा है, इंटरसेप्ट बोले तो टुकड़ा, यानी कि ये जो आपका ओबी टुकड़ा है और ओए टुकड़ा है, तो ओबी और ओए का जो सम है ना वो कांस्टेंट है, ये आपसे कह रहे हैं, नहीं समझे। Intercept on the coordinate axis of any tangent to this curve is constant, यही कह रहा है। तो अब टुकड़ा निकालें कैसे? हम क्या करेंगे, एक बार Tangent को एक्स एक्सिस पे टच करा देंगे, तो एक्स पे टच करेंगे तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। वाई को यहाँ रख देंगे उठा करके, तो जो भी एक्स की वैल्यू निकलेगी वही इसकी लंबाई होगी, ठीक है। तो आप लिखेंगे when tangent touches x axis, When tangent two touches, touches कहो या कट्स कहो, एक्स एक्सिस। अब टचेस नहीं कहो कट्स कहो, नहीं तो कहोगे तो Tangent हो गई, cuts x axis. Then y की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो इक्वेशन टू में y को जीरो कर दो, बाई इक्वेशन टू क्या आएगा, root x one minus y one is equal to minus root y one plus root y one x plus x one root y one, ये तो आएगा। हमें एक्स का मान निकालना है, ध्यान रखिएगा। जो एक्स निकलेगा वही ये लंबाई होगी, ये लंबाई एक्स होगी और ये लंबाई वाई होगी, ठीक है भाई। जब एक्स को टच कराएंगे तो वाई जीरो हो जाएगा ना, तो यहाँ से एक्स निकालना है, इस एक्स को इधर ले आओ, इसको उधर ले जाओ, तो आएगा आपका y one root x is equal to x one root y one minus, ये माइनस उधर जाएगा ना, plus y one root x one. तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या निकलेगी, x one root y one plus y one root x one. ये रूट वाई वन है ना, इसको अलग अलग कर दो, root y one upon root y one, ये कैंसिल हो जाएगा और ये रूट यहाँ चढ़ जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, आ जाएगी x one plus root x one y one. समझ में आई बात नहीं आई? इसको एक क्वेश्चन नंबर थ्री डाल दीजिएगा। ये आपकी एक्स की वैल्यू निकली है ओ बी, ठीक है। पहुंचे यहाँ तक। हाँ, B.SC में लड़के लंबे हो जाते हैं तो लंबे क्वेश्चन आते हैं। अब देखिए, जब ये Tangent वाई एक्स को कट करेगी तो एक्स का मान क्या हो जाएगा, जीरो। तो रखो यहाँ पर एक्स को zero by equation two, x को रखो जीरो, तो ये क्या आएगा, root x one y minus y one is equal to minus root y one. देखो एक्स रखा जीरो तो ये एक्स वन बचेगा, तो प्लस हो जाएगा, ये इंटू एक्स वन हो जाएगा। यहाँ से वाई का मान निकालना है आपको, इसको उधर शिफ्ट कर दो, तो y minus y one is equal to, ये अपान में जाएगा ना, तो क्या आएगा, root x one y one बचेगा। जब एक्स वन अपान में जाएगा तो ये रूट इससे कट जाएगा, यहाँ रूट चढ़ जाएगा, तो वाई का मान क्या निकलेगा, y one plus root x one y one. ये, ये वाला इंटरसेप्ट हो गया। आपसे कह क्या रहा है, आपसे आपसे कह रहा है कि जो दो इंटरसेप्ट आए हैं ना, इनका सम कांस्टेंट है। निकालो सम इसका, एक्स प्लस वाई करो। देखिए एक्स बोले तो x one plus root x one y one plus y one plus root x one y one. अब इसको कैलकुलेट कैसे किया जाए, थोड़ा टेक्निकल है, सावधान, देखो ध्यान से, इधर देखो ज़्यादा ध्यान से। अब आप ये नहीं करना root x one y one जोड़ दीजिए, कुछ भी नहीं आएगा। देखो ध्यान से, हम यहाँ इन दोनों से रूट एक्स वन कॉमन ले लेते हैं, कोई दिक्कत?
पहले अच्छा ये रब करेंगे, नोट नोट कर लिया, ये इधर नोट कर लेते हैं। हमें वहाँ कैलकुलेशन करना चाहिए था, हमने किया नहीं, गलती कर गए, चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। देखो ये हम एक्स प्लस वाई निकाल रहे हैं, हम इन दोनों से रूट एक्स वन कॉमन लेंगे, ले लिया रूट एक्स वन कॉमन, यहाँ क्या बचेगा, रूट एक्स वन बचेगा, यहाँ रूट वाई वन बचेगा, आएगा ना, तो आएगा root x one plus root y one plus इन दोनों से हम रूट वाई वन कॉमन लेंगे, रूट वाई वन, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ रूट वाई वन बचेगा, यहाँ रूट एक्स वन बचेगा, तो root y one plus root x one, यहाँ से क्या कॉमन दिख रहा है आपको, root x one plus root y one, यहाँ बचेगा क्या, root x one plus root y one, तो यह आएगा root x one plus root y one का। अच्छा ये जो पॉइंट आपने माना था ना, ये था कहाँ, कर्व पे था ना, तो ये कर्व को सेटिस्फाई नहीं करेगा भाई, जब ये पॉइंट इस कर्व पर है तो इस कर्व को नहीं सेटिस्फाई करेगा, यानी root x one plus root y one की वैल्यू रूट ए नहीं आएगी, तो यानी कि आएगा रूट ए का स्क्वायर, और ये हो गया ए जो कि एक कांस्टेंट वैल्यू है। भाई एक्स वाई वेरिएबल है ना, ये तो कांस्टेंट है ना, यही आपसे कह रहा था वो, नोट करिए।